हेलो नमस्ते ये देखिए सर्सों का साख बन रहा है आज और मैंने लिए हैं तीन तरह की भाजी सर्सों की भाजी और मैथी की थोड़ी मैथी के लिए थोड़ी बतुए के लिए तो तीन तरह की भाजी मैंने अच्छे से ओबाल नहीं थी पानी में गरम पानी में और ओबाल क अपनी आदो सिलर्टे से पीश लो या फिर मिक्सी से पीश लो या फिर कोई चीज वाईसी हो तो उस्टे भी मिक्स कर सकते हैं तो बहुत ही अच्छी लखती है ठंड के मौसम में अच्छा लगता है nuclear तो फिर मैंने ये ये भी मसाला तयार कर लिया था और इसको मिक्सी से पीस लिया था तो मिक्सी में पीस लिया फिर इसको सी में डाल दूँगी क्योंकि और मतलब से तक तड़का तयार करूंगे तब तक ये खौलती रहेगी तो ये खोल रही है तब तक मैं तड़का लगाऊंगी इसमें और मैं देशीगी में लगाऊंगी तो देशीगी से अच्छी लगती है सबजी मतलब देशीगी में बना रही हूं मैं तो देशीगी से बहुत ही इस्वात लगती है ये सबजी तो नैंने सोचा कि आपको दिखा दूँ यह सबजी आज बहुत दिन से कोई वीडियो नहीं बना रही मैं तब यह ठीक नहीं रहती मेरे इसलिए रह इ Bowl आती यह अदरक लेसन ढाल दिया था मैंने अद्रक लेसन हर इमिट प्याज भी डलती है लेकिन मैंने प्याज नहीं डाली थी प्याज भी डाल सकते हैं अपन तो प्याज भी डलती है इसमें तो अपने उसके अनिशार रहती है आपनको प्यास अच्छी लग रही तो प्यास भी ढाल दो नहीं लग रही तो नहीं ढालओ कोई ज्रूरत नइए को थोड़ा घी वास ढ़ दिया था है मैंने काम लग रहा था तो और फिर ये अच्छे सिख जाएगा तो थोड़ी सी में वो डालूँगी ये देखिए अच्छे सिख गया अब इसमें थोड़ी सी वो डालूँगी धनिया पाउडर और थोड़ी सी लाल मिर्च और इसमें कुछ नहीं डालूँगी मैं क्योंकि और इसमें कुछ मट डालो मतलब और हल्दी बगेरा कुछ भी मट डालो ग्रम मसाला कुछ मट डालो ऐसे ही अच्छी लगती है सबजी तो अब नमक डाल दिया थोड़ा भाजी डाल दी थी मैंने क्योंक एक हासे मुबाइल पकड़ना पड़ रहा था तो इसलिए मैं अब भाजी डाल दी एक मुबाइल रखके देखाया नहीं आपको और यह देखिए अब अच्छे से इसको इसमें मिला दिया मैंने मिक्स कर दिया और अब थोड़ा सा आटा डाल रही हूं मैं मक्य का आटा थोड़ा सा फिर इसको अच्छे से पकाऊंगी में चलाके मैंने देखा था ऐसे सीका है मैंने बनाना क्योंकि हम लोगों को भी नहीं आता बनाना तो लेकिन मैंने ऐसे मुबाइल में देखके सीका है तो ऐसे ही देखा था मैंने तो मैंने ऐसे ही बना लिया तो बहुत अच्छा लग रहा था बहुत टेश्टी लगा था सब्की तो इसको बुलाने आई थी मैं उड़ गया यह देख